Hello everyone, welcome to Vrunam's Kitchen. PATTA GOBHI यानी कि CABBAGE की सब्जी तो हम खाते ही रहते हैं, तो चलिए आज हम बनाएंगे पत्ता गोभी के एकदम crispy, tasty and unique bhajiya यानी कि पकोड़े की रेसिपी। तो चलिए रेसिपी को शुरू कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने एक फ्रेश पत्ता गोभी यानी कि CABBAGE लिया है। इस तरीके से इसे आधा हम कट लगा लेंगे। मेन इसकी चॉपिंग है, तो आप इसे ज़रूर से देखें। इस तरीके से हम हाफ कट लगा देंगे। अब हम इसे पतला पतला और इस तरीके से लंबा लंबा चॉप कर लेंगे। ऐसी ही यूनिक और हेल्दी रेसिपीज़ मैं अपने चैनल पर लाती रहती हूँ, तो अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर से कर ले, ताकि मेरी हर रेसिपीज़ आप तक पहुँचती रहे। आप देख सकते हैं इस तरीके से हमें सभी को चॉप कर लेना है। चॉप किए हुए पत्ता गोभी को मैंने एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया है। अब हम यहाँ पर एक इस तरीके से लंबा और एकदम पतला पतला चॉप करके प्याज ऐड कर देंगे। टेस्ट इससे बहुत ही बढ़िया आता है bhajiya का। अदरक और हरे मिर्च को इस तरीके से दरदरा कूट कर पेस्ट बनाकर ऐड कर देंगे। काली मिर्च पाउडर ऐड कर देंगे। नमक स्वाद के अनुसार ऐड कर देंगे। 1 टीस्पून धनिया पाउडर, 1 टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, 1 टीस्पून अमचूर पाउडर। एक बढ़िया सी खटास आ जाएगी bhajiya में। अब मैं यहाँ पर हाफ बाउल चावल का आटा ऐड कर रही हूँ। इससे आपके bhajiya एकदम क्रिस्पी बनेंगे। 1 बाउल के करीब बेसन ऐड कर देंगे। ज़रूरत लगे तो हम ऊपर से एक आध टेबलस्पून और आप बेसन ऐड कर सकते हैं। अब मैं यहाँ पर थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी। स्टार्टिंग में हमें थोड़ा सा ही पानी ऐड करना है और धीरे-धीरे पानी ऐड करते हुए एक सेमी थिक सा bhajiya का बैटर रेडी कर लेंगे। प्याज में ऑलरेडी मॉइस्चर अवेलेबल होता है, तो हमें धीरे-धीरे ही इसमें पानी ऐड करना है। ज़रूरत लगे तो आप ऊपर से एक आध टेबलस्पून और बेसन ऐड कर सकते हैं। इस तरीके से स्क्वीज़ करते हुए bhajiya का मिक्सचर रेडी कर लेंगे। आप देख सकते हैं bhajiya का मिक्सचर हमारा बनकर रेडी हो चुका है। तो चलिए bhajiya तल लेते हैं।
तेल को मीडियम टेम्परेचर पर गरम कर लेंगे। अब इस तरीके से भजिए को हम तेल में डाल देंगे। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को शेयर ज़रूर से करें और इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें। ये bhajiya आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में बताना ना भूलें। अब हम सभी भजिए को मीडियम टू लो फ्लेम पर उलटते पलटते हुए गोल्डन ब्राउन एंड क्रिस्पी होने तक तल लेंगे। इसे आप शाम को एज टीटाइमस्नैक्स खा सकते हैं। इसे आप ग्रीन चटनी यानी कि धनिए की चटनी या फिर टोमेटो केचप के साथ सर्व कर लें। भजिए हमारे तलकर रेडी हो चुके हैं। गर्मा गर्म इसे चटनी के साथ मैं सर्व कर लूँगी। I hope आपको ये रेसिपी ज़रूर से पसंद आई होगी। अगर आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much for your valuable time and watching this video.